कि आप लिडर बहुत जादा बात करनी की जुरुत नहीं प्रोड़क्ट समझानी की जुरुत नहीं है साथियों एक ही मेरा पहला सवाल है आर्थिम सिस्टम में हमारा लक्ष क्या है कोई नहीं नहीं है मैं पूरे भारतेश में सिमिनार लोते रहता हूं और पूछता हूं को कई सारह हो से हमारा लक्ष क्या है हमारा लक्ष है दिस्टिटिर से डायमड बनना आप लोगों की तैसें कितने लोगों का है लक्ष बनना? मगर कितने इनों में एक लिग्ष को पार करना चाहते हूं कितने इनों में आप तयांड न जाएंगे फिर प्रिच्णिक यहाँ चाहँग — फिर मैं मैं वर बनूंगा इम्राल सफार भीर में बनूंगा को बनूंगा कोई गरैंटी नी साथियों हमारा लख्ष टाइम बाउंड होना चाहिए अगर आपका लख्ष टाइम बाउंड ही यह तो आप जीवन में बड़ी सफलता हचिल नहीं कर सकते अगर आपकी उम्र 40 साल है और आपके कह आपके दो बच्चे आएगा बच्चे बोलेंगे बुड़े आप घर पे बैठ जातू हम मजा करेंगे तो साथियों हमारा लख्ष टाइम बाउंड होना चाहिए जोंकि हर चीज दुनिया में हर चीज टाइम बाउंड है नेचर टाउंड बाउंड है जैसे फसल हम लगाते है जबिन में फसल की पुवाई जब होती है धान की पुवाई होती है कपास की पुवाई होती है यह की पुवाई होती है तो टाइम बाउंड निकलती है जिने टाइम पे टाइम फसल निकलती है कर नहीं निकलती कभी धान की फसल ने कहा क्या मैं दो स तो आप कितने दिन में यह सफरता है करना चाहते हो चोटा सा एक तंबल देना चाहता हूँ आप फोरलेन आइवे देख रहे हो यह फोरलेन आइवे है दिल्ली से जैपूर का 202 km से दिश्टन है आपको 280 km से पार करना है 4 हंड़े में देख Hi Egction अपको पहला ओक्षन है ट्रक्टर के बरस बाई एक है उसके बाद सब्सक्राइब कौन सी गाड़ी में बैठोगे कौन सी गाड़ी में बैठोगे बीएम डवल्यू मर्सडी क्यों क्योंकि आपके मन में तुर्ण विचार आया अगर मुझे 280 किलोमेटर डिस्टन सब्सक्राइब करना है चार घंदे में तो सब्सक्राइब के चलने वाली गाड़ी में मुझे बैठना पड़ेगा साथियो आप ट्रैक्टर से में जा सकते हो मगर 10 घंदे लगे मगरा आपके दिमाज में विचार आया कि मैं तेज रब्दार वाली गाड़ी से जाऊंगा तो मेरा लग्स टाइम पाउंड रहेगा वैसे ही आप आपके सिस्टम में डिस्क्राइब कि इतने दिन में बनना चाहते हो अगर आप 5 साल में 6 साल में डाइमड बनना चाहते हो मगा तो साथियों आपको है मिचली मोले प्रडठों जो चो अक्ती प्रतिशत दुनिया की दुछ को तो भारत में सबसे जाधा दूल्य अबडर остав機 काम करना पड़ेगा नीचे लिखिए श्रिफ भीटी खीटी लिखिए एसा एक आगवी निखा दो मुझे पुरे भारत देश में जिसमें किसान हो एक आध मी निखा दो भारत देश में जो खाना ने खाता हो जिनके पास खेती ने वहीं लोग जादा काना था थे साथियो यह सबसे पावरफुल बड़ा बिजने से आपके अंग सिस्टम में हाई सेंगेरी के अग्रिकल्चर प्रोडेक्ट सुर्ण गाला में कितने नायाग जबर्दस प्रोड़क्ट है कितना अग्रास को पे कहीं लोग उनको लगता है कि अग्रिकल्चर फ्लेक्ट्रिप जुन जुलए महिने में बिखते है जब परसात होती है एक ही बार बिखते है बाद मिक्स्तान खरीटते नहीं नोलेज नहीं सर भारत देश की खिती में दो सिजन है पहला एक खरीब सिजन चार महिने के सिजन होता है मही से स्टार्ट होता है मही जुन जुलए आउगश्ट दूसरा सिजन है रभी सिजन अक्टवर से शुरू होता है अक्टवर गौंबर की से मरभी रभी का सिजन स्टार्ट हो रहा है जनवरी तक सीजन चलता है, तोटल आठ मेने तो दो सीजन चलते ही है, आठ मेने आप कुसानों के साथ 100% काम कर सकते हो, उसके बाद मुझे इंदुस्तान का ऐसे गाव दिखा दो, ऐसे एक शहर दिखा दो, जिस चहर में पूरे 12 महने में किसी भी प्रकारी सबजी नहीं मिलत ही, 12 महने मिलती हैं कि नहीं सब्जिया, इसका मतलब सब्जियों का बेख है, 12 महने आप सब्जियों पर काम कर सकते हो, हरी सेन्योरी पर 12 मेरे आप काम कर सकते हो, त्रिफ आपको विजारों को बदलना है, वीजन को बदलना है, थोड़ा सा घर से बाहर निकलना पड़ेगा साथियों और मुझे सारे लोग कुछते मुझे तो बड़ा अश्चेर होता है कि लोग कुछते के अग्रिकल्चर पुड़क्टों भी कितना स्पोप है अरे भाई क्या बोलो आपको अब छोपा से नजारा दिखाता हूं स्टेट वाइज पहले में इंदुस्तान वाइज दि चार करोड नो लाग एकर माराश चार करोड एकर ये एक एक राच्ची की जमीन है घुजराथ दो करोड सज़तिस लाग एकर बिहार एक करोड च्यानवे लाग एकर वेश वेंगाल एक करोड पईतिस लाग एकर पंजाब हरियाना आसाम औरिशा आंधर प्रदेश तेलंगन कि यहाँ पर यूपी के मेरे बहाई बैठे वे कितने लोग है आपके टिस्टीस से आपको बाहर जानी की जुरूत ने साथिए श्रिफ आपके डिस्टीस में आप जहां रहते हो शिर्प SóorkIndo में की दाइरेेंみंँग अंकरौ आफ बन सकते हो परने अजब्स में के दाइरें में इतना बढ़ प्रत्व सेली आप Agriculture प्रोत्व प्रोडेक्ट में उपर कर सकते हो तो बहुत सारे आपके लिए हर बार हर समय हम कंटीनियूस सोचते रहते हैं कि आपका बिजनेस साथियों कैसे बढ़े अगर आप थोड़ा सा हरी संजिनी का बिजनेस कोईट अप कैलकुलेशन देगे क्योंकि आगर आप क्यालकुलेशन नहीं करेंगे तो आप बड़े सक्षेस नहीं बन सकते साथियों नहींगे हरी संजिनी पेशते हैं हम लोग हमें बताएं नहीं है बिसन सॉल्यम कितना आ रहा है उसमें रिटेल मार्जिन कितना है हरीजिनिए का कॉम्ब पैक जो वेजटेबल anyway के लिए कॉम्ब का बनाग़े भीज़िचे का क्पे बनाकि बना कि देंगे हरीजिनिए-टीन तरह इसका अगर को प्यक्त Sp corridor थो सटी हिंगा कोंबो बैग बना के देना चाहते हो हैं उसके लिए रैपेट देने की जो रुख दिए तो भी आपको टोटल बिजनेस वर्लिम आपका आएगा ग्यावाश सो सत्तर और नेट नेट निटेल मार्जिन आएगा 690 रुपए कई सारे लोग इसके उपर दमाके के साथ काम कर रहे कमी नहीं है बहुत बड़े प्रेमाने पे फ़लो की भागवारी होती है चाहते हो अगर फ़लो की भागवारी करने वाले रोगों के लिए अगर आप ये कोंगो बैट बना के देंगे क्योंकि उनको तीन मार्ट फूट स्पेशल का स्प्रे करना है तो उबार स्वाईल एल कमीन में देना है तो तीन पाउच फूट स्पेशल के दो पाउच स्वाईल के और एक लिटर का स्प्रे मैट्स के दो होटल तो इसमें नेट रिटेल मार्जिन आपकी अठरा सो साथ रुपे और बीवी चार हाजार चार सो पच्जीस होलो की भागवानी करने वाले इतने ल सब्सक्राइब करने की जूरते सारे सेंट्रल गवर्मेंट अफ इंडिया यंद्पी ओपी जो लाव बना हुआ है नैशनल प्रोग्राम फोर और अरगनिक प्रोडेक्शन स्टैंडर से सर्टिफाइड प्रोडेक्ट है आइसी एर से गुन्वात्ता प्रमानिक प्रोडेक् क्योंके मैं चालता अगर्स को बहुत इंपायर खारा करना है अकर कर सकते हैं और की चलता प्रोडेक्शनर वर्में तो बहुत चुल्यकर थे और लाट भीवी कुरे साल में एक दिसंबर से करेंगे तो वन नाइट टू डे का नाशिक्टूर हरिक संचनिने ट्रेनी नासिकी टूर प्लस फ्री जाने आने likely खर्चसलि पांपके सोर्सटार। रिशोट्ट पे रहने का मोका। उसके बाद अफ़र्थ हा विवी ब पूरे साल में टाइम पिरेड वही है थ्री नाइट फॉर डे डॉमेस्टिक टूर सिंगल परसंग के लिए भारत पे बहुत अच्छी जगह पे थ्री नाइट फॉर डे का टूर आपको दिया जाएगा और बड़ी होफर है शेलाग बीवी एवरे गफर यानि कि 50,000 बीवी पर मंत क्राउं क्लांग पचास जार बीवी अगर पर मंत करते है या एवरे गफर यावरेज अउट 6 लाग बीवी करते हैं तो मलेशिया इंटर्नेशनल टूर थ्री नाइट फॉर डे का ये चोटी सी ओफर हरी सेंजरी की तरफ से मैंने देने का प्रयास किया है साथियो हरी सेंजरी का श्टोहाल लगा हुआ है बाहर वहाँ ये आपके अभ्यास के लिए स्टेडी करने के लिए बहुत अच्छे-च्छे सारे टूल्स वहार रखे है सेंजरी करने वालों की हार नहीं होती है एक मिनिट में छोटा सा एक कहानी बताना चाहते हो साथियो मैं भी मेरा भी खूल अर्षियम सिस्टम से दोड रहा है क्योंकि मैं भी 11 साल से सारे गृव कि बच्चे रहते हो तो तरफ से सपने देखने वाले आप की तरफ से सपने देखते हैं अगर इन सपने आप पुरे कर सकते हो क्या कर सकते नहीं कर सकते साथियो इतने बड़े कंपडिशन के मार्केट में सबके सबने साकार नहीं कर सकते एक छूटी सी कहाणी साथ्योक लगड़ी काटने वाला आदमी था हर दिन बहुत गरीवी में जीवन व्यतित करता था हर दिन जंगल में जाता था और लगड़ी काटके वह लगड़ी बेचके अपन पूचा बेटा क्या चाहिए वर माई मगर मेरी कंडिशन एक लाइन में मांगा दो वार नहीं तो लगड़ी गाटने वाला अपने जैसा बोले माता जी मैं घर पे जाके पूच के आता हूं तो घर पे गया पिता जी को कहा बोले लक्षमी माता मेरे सपने में आई और मुझ मैं इनी उम्म रहो गई है मेरी मुझे सोना चाहिए, मैरे घर में सोना चाहिए इसो मुझे लगता है, मा के पास गया, मा बुली मा की कई क्यों सांधी थी बोले पिता-ची को छोड़ दे, सोने की कोई जो रॉतती, मैं इस दुनिया को देखना हूं मेरे लिए हाके मांग, पिता जी का अलग सपना माका अलग सफना बीवी के पास गया बोले फूर होगों क्या सुनते हो देस्ता लो गो अपनी स्याधी ने हुई अभी अपनेको बेटा पैदारी अब हमारे लिए बेटा मंग spins मौख ले अम बैटा मॉले आं गार तीनों को अलग अलग सपना बोले मेरे माँ की ऐसी इच्छा है कि वो उसके नाती को सोडे के लोटे से दूस पीचे हुए देखना चाहती है साथियों सोडे के लोटा नाती सब्कु जा गया एते आज धर्ती पर मा लक्षिमी का वर्दान बनके आर्शियम सिस्टम उबराए साथियों आर्शियम सिस्टम पे कांग करो और पारिश सत्ने साकार करो धैंक युद दन्यवाद धैंक युद ये अर्शियम झाल झाल